दोस्तो योरकर एक विशेस परकार की गैंदबाजी होती है जिसमें गैंदबाज गैंद को बल्लेबाज के पेरों के पास ठीक क्रीज पर डालता है इसे खेलना बल्लेबाज के लिए बेहत कठिन होता है खासका जब गैंद तेजी से आए योरकर स्पेसलिस्ट गैंदबाज अंतिम औरो में सबसे ज़्यादा परभावी होते हैं जब बल्लेबाश तेजी से रन बनाने की कोशिस में रहते हैं यॉरकर के माध्यम से रन रोकना और विकेट लेना दोनों ही आसान हो जाते हैं विसू क्रिकेट में एक से बढ़कर एक यॉरकर स्पेसलिस्ट गैनबाज हुए जिन्नोंने अपनी यॉरकर गैनबाजी से दुनिया में खूब तहल का मचाया यॉरकर स्पेसलिस्ट गैनबाजू का अभ्यास और आत्मविस्वासी इन्हें इस अस्तर पर पहुंचाता है कि वे दबाओ के पलो में भी सटीक यॉरकर डाल सकें उनकी सकला ने उन्हें क्रिकेट जगत में एक खास पहचान दिलाई है और वे अपने टीम के लिए मेच जिताओ भूमी का निबाते हैं तो चलिए जानते हैं कुछ यॉरकर स्पेसलिस्ट गैनबाजू के बारे में वकार यॉनुस की यॉरकर को क्रिकेट इतिहास में सबसे खतरनाक यॉरकरों में गिना जाता है वकार यॉनुस ने 1990 के दसक में अपनी तेज और सटीक यॉरकर गैंदों से विसु क्रिकेट में अपनी एक अलगी पहचान बनाई उनकी यॉरकर इतनी तेज और सटीक होती थ वकार की यॉरकर की खासियत उसकी गती और सिविंग थी वे गैंद को तेज रफतार के साथ निचले करम में लाते थे जो बल्लेबाज के पैरों के पाश जाकर सीधी ठकराती थी इस कारण बल्लेबाज के पास या तो बोल्ड होने का खतरा रहता था या लपी डबलू का उनक बल्लेबाजो के पैर महीं जाम हो जाते थे वकार यॉनुस की गैंद बाजी एक्सन में जो ले थी वे उनके यॉरकर को और भी परभावी बनाती थी विसे इस रूप से डैथ आवर्स में उनकी यॉरकर बल्लेबाजो के लिए किसी बुरे सपने से कम नहीं थी वकार यॉन मलिंगा की यॉरकर क्रिकेट की दुनिया में सबसे चल्चित और खतरनाक मनी जाती है उनका यॉणध बाजी एक्षन और सटीक यॉरकर उन्हें डैथ आवर्स का विससके बनाता है मलिंगा की यॉरकर गैंद बाजी की सबसे बड़ी ताकत उनकी सिलिंग सोट सैली है जिसमें गैंद लगबग बल्लेबाज की आँखों से ओजल होकर निकलती है और अचानक पैर के पाज तेजी से टकराती है मलिंगा की यॉरकर की खासित उसकी गती और सटीकता में है वे बेहत कम रन अप से आते हुए एक तेज रफतार यॉरकर फैंकते थे जो सीधे बल्लेबाज के पैरों के पाश जाकर गिलती थी बल्लेबाज को ना तो अपने पैर बचाने का समय मिलता था और ना ही सोट खेलने का इस कारण मलिंगा ने अपने करियर में धेरो बल्लेबाजो को बोल लिया LBW किया उनकी सकलाने उन्हें T20 और वंडे किरिकेट में डै तोरों का बेताज बादसा बना दिया उनकी यॉरकर को खेलना बल्लेबाजो के लिए हमेशा एक चुनोती रहा और इसलिए मलिंगा को किरिकेट के इतिहास में यॉरकर के माश्टर के रूप में याद किया जाएगा वसीम अकरम वसीम अकरम की योरकर को क्रिकेट इतिहास में सबसे बहतरीन और खतरनाक योरकरों में से एक माना जाता है वसीम अकरम जिने स्विंग का सुल्तान कहा जाता है उन्होंने अपने करियर में योरकर गैन बाजी को एक कला के रूप में प्रस्तुत किया उनकी यॉरकर में जबलदस्ट सिविंग, सटीकता और गती का बहतरीन संतुलन था जिसने उन्हें विस्व क्रिकेट के सरसरेष्ट गैन बाजों में सुमार किया वसीम अकरम की यॉरकर की सबसे खास बात उसकी लेफट आर्म सिविंग और रिवर्स सिविंग थी जब गैन पुरानी हो जाती थी तब अकरम अपनी रिवर्स सिविंग यॉरकर से बल्लिबाजों को चकित कर देते थे उनकी यॉरकर सीधे बल्लिबाज के पेरों पर जाकर टकराती थी जिससे बल्लिबाज को ना तो सोट खेलने का मौका मिलता और ना ही अपने विकेट बचाने का उनकी यॉरकर डेत आवर्स में बेहत परभावी होती थी जब विपकसी टीम तेजी से रन बनाने की कोसिस कलती थी अकरम ने अपनी इस घातक यॉरकर से कई मेचों में पाकिस्तान को जीत दिलाई खास तोर पर 1992 के विसुकप में जहां उनकी गैनबाजी ने पाकिस्तान की जीत में महत्तौपून भूमी का निभाई थी अकरम की यॉरकर ने ना केवल उन्हें वेक्तिगत सफलता दिलाई बलकि उन्हें युवाओं के लिए एक प्रेरना भी बना दिया उनके जैसे यॉरकर डालने की कला को कई गैनबाजों ने अपनाने की कोसिस की लेकिन वसी मकरम की सटेकता और सिविंका संग्योजन एद्वित्य रहा उनकी यॉरकर गैनबाजी ने उन्हें यॉरकर माश्टर और क्रिकेट इतिहास के महानतम गैनबाजों में से एक बना द जिससे बल्लेबाजों के लिए उसे खेलना बेहत मुस्किल हो जाता है खासकर डेथ ओवर्स में इस्टार के की यॉरकर उनकी सबसे बड़ी ताकत बन जाती है इस्टार की यॉरकर की खासित ये है की वैसे लगातार 145 से 50 किलो मेटर परती घंटे की लफ़तार से डाल सकते हैं जो सीधी बल्लेबाजों के पेरों के पास गिरती है उनकी यॉरकर में सिविंग भी होती है जो गैंट को इस्टम की ओल ले जाती है और बल्लेबाज को बॉल्डिया LBW का सिकार बनाती है इस्टार का लंबा कद और उनका तेज रनप उनकी यॉरकर को और भी खतरनाग बनाते हैं उनका एक्सन और लिलिज पॉइंट्स ऐसा है की बल्लेबाजों को आखरी अक्सन तक यॉरकर का अंदाजन नहीं होता यॉरकर को खेलना किसी भी बल्लेबाज के लिए चुनोती पूर्ण रहा और इसी वज़े से वे T20 वंडे और टेस्ट क्रिकेट में एक बहुत परभावी साली गैंदबाज बने हुए हैं सैन बॉंड की यॉरकर क्रिकेट के सबसे घातक हतियारों में से एक मानी जाती थी न्यूजिलैंड के इस तेज गैंदबाज ने अपनी गती सटीकता और अक्रमकता की चलते बल्लेबाजों के लिए हमेशा मुस्किले खडी की बॉंड की यॉरकर में गजब की स्पीड और सिविंग का बहतरीन सैयोजन था जिससे बड़े से बड़े बल्लेबाज भी उसे खेलने में ऐसे हैज महसूस कलते थे सैन बॉंड की यॉरकर की खासियत उसकी रफतार और नियंतरन था वे 150 किलोमेटर पलती घंटा से अधिकी गती से यॉरकर डालते थे जो सीधे बल्लेबाजों के पेरों की ओर जाकर टकराती थी डैथ ओवर्स में उनकी यॉरकर ने कई मौकों पर नियुजिलेंड को मेच जिताने में एहम भूमी का निभाई उनके पास गैंट को दोनों तरफ सिविंग कराने की एक समता थी जो उनकी यॉरकर को और भी खतरनाग बना देती थी चोटो ने उनकी करियर को छोटा कर दिया लेकिन जब भी वे अपनी सरुसरेश्ट फॉर्म में थे उनकी यॉरकर विपकसी टीम के लिए एक बुरे सपने की तरह होती थी सैंड बॉंड की यॉरकर ने उने क्रिकेट इतियास के सबसे तेज और खतरनाग गैंबाजों में सामिल किया उनकी सटीकता गती और अक्रमकता ने उने एक ऐसा गैंबाज बनाया जिसे किसी भी स्थिति में विकेट निकालने के लिए भरोसे मन माना जाता था जस्परीद बॉम्रा जस्परीद बॉम्रा की यॉरकर गैंबाजी क्रिकेट की दुनिया में एक महतवपून और खतरना खतियार मानी जाती है उनकी यॉरकर की खासियत यह है कि वैसे लगातार सठीकता से डाल सकते हैं जो बल्लेबाजु के लिए बहुत मुस्किल साबित होती है बॉमरा की यॉरकर तेजगती लाइन और लैंद की बेहतरीन समझ का नतीजा होता है कि बॉमरा का एक्सन भी उनकी यॉरकर को खास बनाता है उनका अलग सा गैनदबाजी एक्सन बल्लेबाजु को भरमित कर देता है और वे सही समय पर यॉरकर को नहीं पढ़ पाते इसके अलावा बुमरा की गैंद गती और सिविंग उन्हें और भी खतरनाग बना देती है योरकर डालते समय बुमरा की रण नीती बहुती सपष्ट रहती है बल्लेबाच के पैर के पास गैंद को पुरी ताकत से डालना ये बल्लेबाच को सौट खेलने का समय नहीं देती औ और या तो बॉल्ड हो जाते हैं या फिर LPW का सिकार बनते हैं। कई मेचों में बुमरा ने अपने यॉरकर से महत्वपून विकेट निकाले। खासकर डैत ओवरों में जहां उनकी सठीक यॉरकर विपकसी टीम की लंगती को रोकने में महत्वपून बुमी का निबाती है। उनकी यहकला उन्हें दुनिया के सर्फ सरेश्ट टेज गैनबाजों में से एक बना देती है। उमरगुल की यॉरकर गैनबाजी 2000 के दसक में पाकिस्तान क्रिकेट की पहचान बनी। उन्होंने टीटवनटी और वंडे क्रिकेट में अपनी सठीक यॉरकर से विपकसी बल्लेबाजों को काफी परिसान किया। उमरगुल का यॉरकर खासकर डेत ओवर्स में बेहत परभावी साबित हुआ जिससे वे टीटवनटी क्रिकेट के सबसे घातक गैनबाजों में से एक बन गए थे। उमरगुल की यॉरकर की सबसे बड़ी खोबी उसकी गती और सठीकता थी। वे निचली लैंद पर गैनद को इतनी तेजी से डालते थे कि बल्लेबाज के पास कोई पर्तिकिरिया देने का समय नहीं रहा था। उनकी यॉरकर गैनबाजी ने कई बार बड़े टूर्नामेंटों में पाकिस्तान को महतोपूंट जीत दिलाई। खास तोर पर टी-20 विस्वकब 2009 में उनकी यॉरकर गैनबाजी ने पाकिस्तान की जीत में एहम भूमी का निभाई थी। उनकी यॉरकर अक्सर बल्लेबाज के पैरों को निसाना बनाती थी जिससे बल्लेबाज बॉल्ड लिया LPW हो जाते थे। मगर गुल की यॉरकर टी-20 क्रिकेट में विसेस रूप से परभाव साली रही और इसी कारण उन्हें यॉरकर स्पेसलिस्ट कहा जाता है। उनकी गैनबाजी सेली ने उन्हें डेट वर्स का एक परमुक गैनबाज बना दिया था और उनके यॉकदान ने पाकिस्तान क्रिकेट को कहीं यादगार जीते दिलाई। मिचेल जॉनसन की यॉरकर उनकी तेज और अकरमग गैनबाजी का एक महतोपूर्ण हिस्सा थी। बाइहाथ के इस आश्ट्रेलियाई तेज गैनबाज की यॉरकर ने कई बहतरीन बल्लेबाजों को प्रेसानी में डाला। जॉनसन की यॉरकर में जबलदस्त गती और उच्छाल का मिसरंट था जो बल्लेबाजों के लिए खेलना बेहत मुस्किल बना देता था। मिचेल जॉनसन की यॉरकर की सबसे बड़ी ताकत उसकी रफतार थी जो अकसर 150 किनोमेटर पलती घंटा के आसपास होती थी। उनकी यॉरकर सेधी बल्लेबाजों के पेरों की और निसाना साथ थी जिससे बल्लेबाज को सौट खेलने का बहुत कम समय मिलता। जॉनसन अपनी यॉरकर को निचले करम के बल्लेबाजों के खिलाब भी बखो भी इस्तेमाल करते थे जिससे वे आसानी से विकेट निकालते थे वे अपनी यॉरकर को एक तेज तर्दार बाउंसर के बाद फैंकते थे जिससे बल्लेबाज ए समंझस में पढ़ जाते थे उनकी यॉरकर ने खासकर 2013-14 की S.H. स्रीज में इंगलैंड के बल्लेबाजों के लिए काफी मुस्किले खड़ी की थी जहां उनकी गती और सटीकता ने अस्ट्रेलिया को बड़ी जीत दिलाई थी मिचल जॉनसन की यॉरकर ने उने एक अकरमक और मेच विनिंग गैनबाज के रूप में इस्थापित किया उनकी यॉरकर की रफ़तार और अकरमक ताने उने क्रिकेट के सबसे खतरना गैनबाजों में से एक बना दिया और उनकी सकलाने अस्ट्रेलियाई टीम को कई महतवपून जीते दिलाई सॉन्टैट सॉन्टैट की यॉरकर उनकी तेज रफ़तार गैनबाजी का एक घतक हतिया थी टैट को उनकी तेज गती और अकरमक गैनबाजी सैली के लिए जाना जाता था और उनकी यॉरकर भी इसी रफ्तार का नतीजा थी सॉन्टेट की यॉरकर इतनी तेज होती थी कि बल्लेबाज को बहुत कम समय में पर्तिकिरिया देनी पड़ती थी जिससे वे अकसर चूक जाते थे टेट की यॉरकर की सबसे बड़ी ताकत उसकी गती थी जो 150 किलोमेटर परती घंटा से भी ज्यादा रहती थी उनकी यॉरकर गैंद इस टम्स पर बहुत तेजी से आती थी और बल्लेबाज को बॉल्ड करने या LPW का सिकार बनाने का मादा रखती थी यही कारण था कि बल्लेबाज को उनकी यॉरकर का सामना करना काफी मुस्किल लगता था हलांकि सॉन्टैट का करियर चोटों से परभावित रहा लेकिन जब भी वे अपनी लेमे होते थे उनकी यॉरकर किसी भी बल्लेबाज के लिए चुनोती होती थी उनकी तेज रफ़तार यॉरकर ने उन्हें T20 और वंडे क्रिकेट में एक खास पहचान दिलाई सॉन्टेट की यॉरकर उनकी आकरमक और रफ़तार का परतीक थी जिसने उन्हें क्रिकेट के सबसे तेज गैंदबाजों में सामिल किया डैल एस्टैन डैल एस्टैन की यॉरकर क्रिकेट के सबसे घातक हतियारों में से एक मानी जाती है अपनी तेज रफ़तार सिविंग और आकरमकता के लिए मशूर इस्टैन ने यॉरकर को एक खतरनाख हतियार के रूप में इस्तेमाल किया उनकी यॉरकर में जबलदस्ट गती के साथ सिविंग का बहतरीन मिसरन था उनकी यॉरकर ना सिर्फ सीधे इस्टम्स पर निसाना साथती थी बलकि अकसर लेट सिविंग भी कलती थी जिससे बल्लेबाजों के लिए उसे खेलना और भी कटिन हो जाता था खासकर डेट ओवर्स में जब बल्लेबाज तेजी से लंद बनाना चाहते थे इस्टैन की यॉरकर ने कई बार विपकसी टीमों की लंद गती पर रोक लगाई डेल स्टैन का आकरमक गैंद बाजी एक्सन और उनकी दबाव बनाने की अकसमता उने और भी खतरनाक बनाती थी उनकी यॉरकर गैंद बाजी ना सिर्फ विकेट लेने में मदद कलती थी बल्कि विपकसी बल्लेबाजों पर मानसिक दबाव भी बनाती थी इस्टेन ने टेस्ट वंडे और टीट वंटी में अपनी यॉरकर से कई महतवपून मेचों में दकसिन अफरीका को जीत दिलाई उनकी यॉरकर की धार ओल निरंतलता ने उन्हें विस्व क्रिकेट के सबसे खतरनाक तेज गैंदबाजों में से एक बना दिया था डेलस्टेन का यॉरकर गैंदबाजी का अंदाज उन्हें क्रिकेट प्रेमियों के बीच लंबे समय तक यादगार बनाए रखेगा तो दोस्तों ये थे क्रिकेट की दुनिया के दस सबसे खतरनाक यॉरकर स्पेसलिस्ट गैंदबाज अगर आपको वीडियो अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक करना और चेनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद